हेलो एब्रिवन वेलकम तू माई चैनल अलका होबी जंसल दोस्तों आज मैं आपके साथ समर बेट लॉस नाइट ड्रिंग सेर करने वाली हूं जो अगर आप समर में लेते हो और इसके साथ साथ अपनी कुछ डाइट का ध्यान रखते हो तो आपका मन्त में 5 kg जरूर कम होगा इस नाइट ड्रिंग के साथ साथ आपको कुछ डाइट में भी चेंजेज करने हैं मैंने ऐसे कई डाइट फूड और कई ड्रिंग अपनी यूट्यूब चैनल में सेर किये हैं आप मेरे यूट्यूब चैनल में जाकर देख सकते हैं कि कौन-कौन से ड्रिंग है कौन-कौन स जाएगी या उसे कॉलेस्ट्रॉल बीपी की प्रॉबलम हो तो भी यह ड्रिक बहुत ही फाइदे मल्द होती है तो चलिए आज में आपके साथ दो ऐसे ड्रिंक सेर करूंगी जो आपका वेट लॉस भी करेगा साथ साथ आपके हेल्थ और अस्किन का विध्यान रखेगा तो के सुरू करते हैं वेट लॉस नाइट ड्रिंक बनाना वेट लॉस नाइट ड्रिंक बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पेन में दो कप पानी डालेंगे यह में एक लोगों के लिए बना रही हूं अगर आपको दो लोगों के लिए बनाना है तो आपको चार कप पानी डालन और इसको तेज आज पर हम बॉइल करने को रख देंगे इसे हम तेज आज पर बॉइल करेंगे यह आप देख सकते हैं हमारा जीरा बॉइल हो रहा है अब हम अपनी आज थोड़ी सी कम कर देंगे मीडियम पे कर देंगे और इसे तब तक बॉइल करेंगे जब तक कि यह आधी ना हो जाए अगर हमने दो कब डाला है तो इसे एक कब बना देना है आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा एक पिंच हल्दी डाल सकते हैं कि अभी जिस तरह का इंफैक्शन फैला हुआ है तो हल्दी हमारे हेल्फ के लिए भी बहुत ही अच्छा है यह आप पे डिपेंड करता है कि आपको हल्दी डालनी है कि नहीं अब देख सकते हैं मेरी नाइट ड्रिंक बॉयल होके बिल्कुल आधी हो गई है अब हम इसे चान लेंगे मैं आप से एक बात और कहना चाहूंगी कि जब भी आप कोई नाइट ड्रिंक लेते हो या मॉर्निंग लेते हो तो आप उसे सिपशप करके पीए, जैसे आप चाय पीते हो ऐसा नहीं कि बिल्कुल नॉर्मल करके पीना या ठंडा करके पीना आपको गरम पीना है और वो भी शिपशिप करके और एक बात आप ध्यान रखे कि कोई भी ड्रिंक तभी सूट करती है जब आप खाने का भी ध्यान रखोगे ऐसा नहीं है कि आप पिज़ा बर्गर खाऊगे और कोई भी चीज खाऊगे और सोचोगे कि ड्रिंक पीने से आपका वेट कम हो जाएगा ऐसा नहीं होता तो चलिए अब मैं आपके साथ दूसरी नाइट डिंग सेर करने वाली हूँ दूसरी नाइट डिंग के लिए लगबग मैंने आधा कप पानी लिया है और इसे हम बॉयल कर देंगे इसे हम तेज आज पर boil करेंगे, हमारा पानी बॉइल हो गया है आप हम इसे कप में डाल देते हैं, अब हम इसमें जितना पानी है उतना अलोवीरा जूस डालेंगे, आप जब भी अलोवीरा जूस निकालते हो तो उसको बोटल को अच्छे से स्रीट कर ले, तभी जूस निका आप देख सकते हैं यह दोनों रेस्पी जो मैंने नाइट ड्रिंग की बताई हैं यह बहुत ही एजी है और तुरत बन जाती है दोस्तों आपसे और भी कुछ बाते हैं जो मैं आपसे सेयर करना चाहती हूँ क्योंकि अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो इन बातों का आपको बहुत ही ध्यान रखना होगा सबसे पहली बात अगर आप जब भी नाइट ड्रिंग बनाते हो तो उसे ऐसा निये कि बहुत ज़्यादा बना लेना और बहुत पीना है नाइट ड्रिंग बिलकुल थोड़ा सा होना चाहिए एक कप आधा कप बढ़ हाँ बिलकुल होट होनी चाहिए और दूसरी बात कि नाइट ड्रिंक आप बिफोर गोइंग टू बेड ले ऐसा नहीं कि आठ बजे ले लिया नौ बजे ले लिया अगर आप सोने जा रहे हो उसके आदा घंटा पहले ही आप नाइट ड्रिंक लेके सोए और डिनर आपको लगभग दो घंटे पहले कर लेना है क्योंकि जब भी हम कोई weight loss करते हैं तो हमें अपने डाइट का बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है चाहे वो breakfast हो, lunch हो, dinner हो, कुछ भी हो अगर हम इन सब चीजों का ध्यान नहीं रखेंगे तो हमें चाहे कुछ भी effort कर ले, कित्ती भी exercise कर ले, लेकिन हमारा weight loss नहीं होता साल मैं खुद बहुत ही ज्यादा healthy थी, आप देख सकते हैं मेरी profile में जाके कि मेरा health कितना ज्यादा था, लेकिन जब मैंने एक बार decide कि नहीं मुझे health कम करना है, तो वो हो ही जाता है, तो please आज से आप decide करें कि आपको अपना weight loss कम करना है, तो उसे आप कैसे करोगे, आप मेरी वीडियो को follow करें, और कुछ भी comment आप करना चाहते हैं, कोई suggestion आपको चाहिए, तो आप comment कर सकते हैं, मैं उसका जरूर जवाब दोंगी, तो दोस्तों, आज की मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है, तो please like और share करना ना भूले, और साथ में, आपने अब तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो please एक बार subscribe कर दे,